हाँ तो बच्चों फिर से आपका स्वागत है। बच्चों हम लोग पढ़ रहे थे order of acidic strength, rule number four को ही हम बच्चों कंटिन्यू कर रहे हैं। रूल नंबर फोर को हम स्पेशली अब हम पढ़ेंगे बेंजोइक एसिड और डेरिवेटिव के लिए। क्लियर है बच्चों? अभी भी रूल नंबर फोर में जो हमने पढ़ा था वही अप्लाई होगा। बताइए क्या था? K A directly proportional to minus का ग्रुप, बोले तो माइनस का इफेक्ट और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू प्लस का इफेक्ट। क्लियर है बच्चों? बहुत अच्छी बात। क्या कहता है rule number four? Rule number four apply करने से पहले क्या चेक करना पड़ता है बताइए? सभी में एसिडिक हाइड्रोजन सेम एटम से जुड़े होने चाहिए। सब में देखिए हाइड्रोजन ऑक्सीजन से ऑक्सीजन से ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ है, ठीक है। सब में फंक्शनल ग्रुप भी सेम होना चाहिए है। तो फिर क्या करते हैं रूल नंबर फोर में? कंपेयर करते हैं। कंपेयर करके फिर इफेक्ट देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर पहला है बच्चों, जैसे देखिए कार्बोक्सिलिक सब में है, बेंजीन सब में बच्चों। NO2, NO2 कैसा इफेक्ट लगाएगा बच्चों? माइनस एम लगाएगा। कैसा इफेक्ट लगाएगा? माइनस एम, क्योंकि ये पैरा पोजिशन पर है। सी एन कैसा इफेक्ट लगाएगा? माइनस एम लगाएगा, पैरा पर है। सी एच थ्री कैसा इफेक्ट लगाएगा? प्लस एच लगाएगा, पैरा पर है। ओ सी एच थ्री कैसा इफेक्ट लगाएगा? प्लस एम लगाएगा। हमने क्या पढ़ा है बच्चों? K directly proportional to minus effect. Minus वाला ग्रुप जो होता है वो के को बढ़ाता है। तो बच्चों ए और बी दोनों में माइनस इफेक्ट लग रहा है और सी और डी में बच्चों प्लस इफेक्ट लग रहा है, तो वो पीछे चला गया। बोलिए हाँ या ना? अब बच्चों ए और बी में माइनस इफेक्ट देखिए, K A directly proportional to minus का ग्रुप, बोले तो माइनस ग्रुप बोलता हूं माइनस इफेक्ट, और प्लस ग्रुप का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। माइनस इफेक्ट जितना ज़्यादा तो NO2 और CN में माइनस एम ज़्यादा होता है किसका? NO2 का। तो बच्चों ए ग्रेटर देन बी हो गया। और प्लस इफेक्ट जितना ज़्यादा होगा के उतना ही कम होगा। आ रहा है समझ में? तो बच्चों प्लस इफेक्ट एक प्लस एच है और एक प्लस एम है। प्लस इफेक्ट ऑब्वियस ही बात है प्लस एम में ज़्यादा है। तो बच्चों यहाँ पर क्या हो जाएगा? सी और डी हो जाएगा। तो ये हो गया। क्वेश्चन नंबर टू बच्चों वीडियो रोक करके आप खुद से ट्राई कीजिए। देखिए बच्चों NO2 है मेटा पोजिशन पर, इसलिए लगेगा माइनस आई। सी एन है बच्चों पैरा पोजिशन पर, इसलिए लगेगा माइनस एम। सी एन है मेटा पोजिशन पर, इसलिए माइनस आई। मेटा पोजिशन पर केवल इंडक्टिव लगता है बच्चों। NO2 है, NO2 है बच्चों पैरा पोजिशन पर, इसलिए माइनस है। जैसा कि आपको पता है, देखिए सब में कार्बोक्सिलिक दिख रहा है क्या बच्चों? के के ऑर्डर बताना है बच्चों, तो माइनस इफेक्ट, तो देखिए दो जगह माइनस एम लग रहा है, यानी कि बी और डी में माइनस एम लग रहा है, और बच्चों ए और सी में माइनस आई लग रहा है। तो माइनस इफेक्ट जितना ज़्यादा होगा के उतना ही ज़्यादा होगा। तो बच्चों बी और डी में माइनस इफेक्ट, बी में ज़्यादा फिर डी में कम, तो बी डी हो जाएगा बच्चों।
सी ए और सी में बात किया जाए तो बच्चों NO2 और सी एन दोनों माइनस आई लगा रहे हैं, लेकिन माइनस आई ज़्यादा लगाएगा कौन, NO2, तो इसलिए ए और फिर सी हो जाएगा। माइनस इफेक्ट जितना ज़्यादा होगा, है ना बच्चों, माइनस इफेक्ट जितना ज़्यादा होगा के उतना ही ज़्यादा होगा। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर थ्री वीडियो रोक करके आप ट्राई कीजिए। कार्बोक्सिलिक सब में बच्चों, सब में एसिडिक हाइड्रोजन सेम एटम से जुड़ा हुआ है, फंक्शनल ग्रुप भी सेम है बच्चों। इफेक्ट देखिए, ओ एच लगाएगा प्लस एम पैरा पर है, ओ सी एच थ्री भी लगाएगा प्लस एम पैरा पर है, ओ एच लगाएगा माइनस आई क्योंकि मेटा पर है, O C H three minus I. अब बच्चों के ए की बात करें तो माइनस वाले ग्रुप के बढ़ाते हैं तो बच्चों सी डी इस बार आगे आएँगे और ए बी पीछे जाएँगे। सी डी में भी ज़्यादा बच्चों आपने माइनस आई का ऑर्डर पढ़ रखा है, O R greater than O H, R का मतलब कार्बन, तो O C H three O R group है बच्चों, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बताइए, डी होगा फिर सी होगा। ए और बी में बच्चों दोनों के दोनों प्लस एम लगाते हैं, दोनों के दोनों प्लस एम लगाते हैं। प्लस एम ज़्यादा किसका है बच्चों, प्लस एम ज़्यादा किसका है, प्लस एम का क्या ऑर्डर होता है, प्लस एम का ऑर्डर होता है बच्चों O H greater than O R. तो प्लस एम जितना ज़्यादा होगा के उतना ही कम होगा, है ना बच्चों। K A directly proportional to minus group, inversely proportional to plus group. Plus effect जितना ज़्यादा होगा के कम, कम होगा, तो प्लस ओ एच का ज़्यादा है बच्चों तो इसका के कम होगा, यानी कि बी और ए हो जाएगा, तो डी सी बी ए हो गया। अब बच्चों हम एक स्पेशल इफेक्ट पढ़ेंगे बेंजोइक एसिड में, ऑर्थो इफेक्ट। क्या होता है ऑर्थो इफेक्ट, समझते हैं बच्चों। जब बेंजोइक एसिड, जब बेंजोइक एसिड के ऑर्थो पोजीशन पर कोई बल्की ग्रुप, कैसा ग्रुप, बल्की ग्रुप लग जाता है, तो जैसे plus M, plus H, plus I, ये सब इफेक्ट आपने पढ़ा है बच्चों। उन सब इफेक्ट के अलावा यहाँ पर एक एक्स्ट्रा इफेक्ट लगता है जिसका नाम होता है बच्चों ऑर्थो इफेक्ट। क्या नाम होता है बच्चों, ऑर्थो इफेक्ट। क्लियर है? जब बेंजोइक एसिड के ऑर्थो पोजीशन पर कोई बल्की ग्रुप होता है, अब ये बल्की ग्रुप क्या-क्या हो सकते हैं बच्चों वो भी समझना चाहिए। तो बल्की ग्रुप हो सकते हैं बच्चों, कोई भी एल्काइल ग्रुप आ जाए, जैसे मिथाइल आ गया, इथाइल आ गया, है ना, और भी बड़े-बड़े ग्रुप कोई भी आ जाए। फिर वो बच्चों मिथाइल इथाइल आ गया, फिर एन ओ टू ग्रुप आ जाए, कार्बोक्सिलिक ग्रुप आ जाए, सल्फोनिक ग्रुप आ जाए बच्चों, ठीक है ना।
O C H three group आ जाए बच्चों, हेलोजन में क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इन सब में से कोई भी ग्रुप आ जाए बच्चों, तो ये सब के सब बल्कि ग्रुप है। तो जब बेंजोइक एसिड के ऑर्थो पोजीशन पर कोई बल्कि ग्रुप आ जाता है तो सबसे पहली बात कि इस बेंजोइक में लगता है ऑर्थो इफेक्ट। क्या लगता है? ऑर्थो इफेक्ट लगता है। और ऑर्थो इफेक्ट के कारण, ऑर्थो इफेक्ट के कारण इसका के ए मैक्सिमम हो जाता है, के मैक्सिमम हो जाता है किससे? सभी benzoic acid and their derivatives, सभी benzoic acid and their derivative से इसका ज़्यादा हो जाता है बच्चों, के ज़्यादा हो जाता है। क्यों होता है वो भी एक्सप्लेन करेंगे बाद में, ठीक है ना। अभी हमें समझना है कि जब बेंजोइक एसिड के ऑर्थो पोजीशन पर कोई बल्कि ग्रुप आता है तो वैसी स्थिति में इसमें एक स्पेशल इफेक्ट लगेगा, नाम होगा ऑर्थो इफेक्ट। ऑर्थो इफेक्ट के कारण इसका के मैक्सिमम हो जाता है, किससे ज़्यादा होगा? तो सभी बेंजोइक एसिड डेरिवेटिव से। यही बात देखिए यहाँ लिखा हुआ है, अब मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। When bulky group is present at ortho position in benzoic acid then ortho effect takes place. पहले लाइन में ये लिखा हुआ है कि ऑर्थो इफेक्ट कब लगेगा, कब लगेगा? जब बल्कि ग्रुप आ जाता है ऑर्थो पोजीशन पर, कहाँ? बेंजोइक एसिड में, तब ऑर्थो इफेक्ट लगता है बच्चों। आगे समझ में? फिर, फिर कहता है ऑर्थो इफेक्ट के कारण, due to ortho effect its acidic strength मतलब K A is greater than benzoic acid, benzoic acid and their derivative भी लिख सकते हो आप। ऑर्थो इफेक्ट वाले बेंजोइक एसिड, देखिए यहाँ लिखा हुआ है ऑर्थो इफेक्ट वाले, कंक्लूजन है, ऑर्थो इफेक्ट वाले बेंजोइक एसिड का एसिडिक स्ट्रेंथ सभी बेंजोइक एसिड से ज़्यादा, सभी बेंजोइक एसिड मतलब benzoic acid and their derivative से, जैसे क्वेश्चन करते हैं बच्चों। देखो आपको एक बात नोट कर लेना है, जब भी बेंजोइक एसिड में के आए ना, के ए इन बेंजोइक एसिड आए बच्चों, तो आपको हमेशा, आपको हमेशा सबसे पहले, सबसे पहले ऑर्थो इफेक्ट चेक करना है बच्चों। क्या चेक करना है? ऑर्थो इफेक्ट। किसमें चेक करोगे? बेंजोइक एसिड के केस में। क्यों? क्योंकि ऑर्थो इफेक्ट कहाँ लगता है? केवल बेंजोइक एसिड में लगता है। क्लियर है? फिनॉल में नहीं लगता है बच्चों, ठीक है ना, इस बात को ध्यान रखना। देखिए बच्चों, यहाँ पर कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, इसके ऑर्थो पोजीशन पर NO2 एक बल्कि ग्रुप है बच्चों, तो इसमें लगेगा ऑर्थो इफेक्ट। ऑर्थो के कारण इसका के हो गया मैक्सिमम। क्लियर है? अब बोलो सर क्या है, हम माइनस एम ने लगेगा? बिल्कुल लगेगा, माइनस एम भी लगेगा, सारे इफेक्ट लगेंगे, जैसे जो लगता था वो सारे लगेंगे। उसके अलावा एक और एक्स्ट्रा इफेक्ट लगेगा, ऑर्थो इफेक्ट, और ऑर्थो इफेक्ट के कारण इसका के क्या हो गया, मैक्सिमम हो गया। फिर दूसरे वाले बच्चों NO2 देखो कहाँ पर है, मेटा पर है, तो ये माइनस आई लगाएगा। तीसरे वाले में NO2 कहाँ पर है बच्चों, पैरा पर है, माइनस एम लगाएगा, और इसमें कुछ भी नहीं है। आ रहा है समझ में? इसमें कुछ भी नहीं है। अब आप सोच के बताओ बच्चों, सोच के बताओ कि के ऑर्डर अगर मैं लिखना चाहूं, के ऑर्डर अगर इसमें मैं लिखना चाहूं तो ऑर्थो इफेक्ट के कारण ए का के सबसे ज़्यादा होगा, ऑर्थो इफेक्ट वाले बेंजोइक एसिड का सबसे ज़्यादा। इसमें बच्चों माइनस आई है, इसमें माइनस एम है, और इसमें कुछ भी नहीं। अब देखो आपको एक बात बताता हूं, है ना, एक बात और बताता हूं। बेंजोइक एसिड आपको तीन तरह के मिलेंगे हमेशा, बेंजोइक एसिड तीन तरह के मिलेंगे। एक बेंजोइक एसिड ऐसा होगा, एक बेंजोइक एसिड ऐसा होगा जिसमें कोई ना कोई माइनस ग्रुप लगा होगा, और एक बेंजोइक एसिड ऐसा होगा जिसमें कोई ना कोई प्लस ग्रुप लगा होगा। तो आपको करना क्या है, आपको करना यह है, आपको करना यह है बच्चों कि न्यूट्रल वाला जो बेंजोइक एसिड होगा ना, न्यूट्रल वाला बेंजोइक एसिड किसको बोलेंगे, जिसमें कोई ग्रुप नहीं लगा होगा। न्यूट्रल वाला बेंजोइक एसिड जिसमें कोई ग्रुप नहीं लगा होगा उसको रखेंगे बीचों बीच, और उससे ज्यादा होगा किसका, माइनस, वैसे बेंजोइक एसिड का जिसमें माइनस ग्रुप लगा होगा, और उससे कम किसका होगा, जिसमें प्लस ग्रुप लगा होगा। समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूं मैं? मैं ये बोल रहा हूं कि न्यूट्रल वाला जो बेंजोइक एसिड होगा उसको बीचों बीच रख लेना, उसके आगे रखना किसको, माइनस वाले को। क्यों? क्योंकि माइनस वाले ग्रुप बेंजोइक एसिड माइनस वाले ग्रुप के को बढ़ाते हैं। सोचिए बच्चों, ऐसे सोचिए। देखिए ये न्यूट्रल बेंजोइक एसिड है, इसमें कौन सा ग्रुप ऐसा लगे ताकि इसका के बढ़ जाए, तो माइनस ग्रुप। और कौन सा ग्रुप ऐसा लगे जिसके कारण इसका के घट जाए बच्चों, प्लस ग्रुप। इसलिए प्लस वाला ग्रुप वाला बेंजोइक पीछे जाएगा और माइनस वाला आगे आएगा। बस इस बात को अब इस्तेमाल कर दीजिए। देखिए ए तो सबसे आगे आ गया बच्चों, क्यों, ऑर्थो के कारण, इसका तो काम हो गया। अब इन तीनों में बच्चों एक न्यूट्रल वाला बेंजोइक दिख रहा है क्या आपको, तो डी को रख दो बीचों बीच रख दिया, कुछ आएंगे इसके आगे कुछ जाएंगे पीछे। तो बच्चों यहां पर बी और सी दोनों में माइनस, माइनस ग्रुप लगे हुए हैं, इसलिए डी के आगे जाएँगे, पीछे जाने के लिए कोई रहा नहीं। कोई बात नहीं, कम से कम समझ में तो आया ना। ए, अब बी और सी में कैसे फैसला करोगे? एक माइनस आई एक माइनस एम, तो माइनस वाले ग्रुप के को बढ़ाते हैं तो माइनस इफेक्ट जितना ज़्यादा होगा के उतना ही ज़्यादा होगा। तो बच्चों माइनस इफेक्ट यहाँ पर ज़्यादा है, यहाँ पर तो क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, बी हो जाएगा और डी हो जाएगा। तो बच्चों देखो यहाँ पर ए सी बी डी आ गया ना आंसर। खुद से ट्राई करना चाहिए, भले ही आंसर सामने लिखा हो। देखिए बच्चों यहाँ पर O C H three ortho position पर है, ऑर्थो इफेक्ट लगेगा, के हो गया maximum. O C H three बच्चों माइनस आई लगाएगा, मेटा पर है, O C H three plus M लगाएगा और ये न्यूट्रल वाला बेंजोइक एसिड। तो बच्चों के ऑर्डर क्या होगा? ए होगा सबसे ज़्यादा ऑर्थो के कारण, तो ए का तो हिसाब हो गया। इन तीनों में देखिए बच्चों, इन तीनों में ये वाला रिंग ऐसा है जो कि न्यूट्रल है, तो डी को रखिए बीचों बीच, कुछ आएँगे डी के आगे, कुछ आएँगे डी के पीछे। डी के आगे कौन आएँगे बच्चों? माइनस वाले आएँगे। माइनस वाला कौन है? बी है ना। माइनस वाला कौन है? बी, और प्लस वाला कौन है बच्चों? सी। तो बन गया ना A B D C, direct answer ही आ गया। ये लो, ऐसा ट्रिक बताया कि आप खुद आंसर तुरंत बता सकते हो। देखिए यहाँ पर सी एच थ्री एक बल्कि ग्रुप है बच्चों, ऑर्थो इफेक्ट लगेगा, मतलब के हो गया इसका मैक्सिमम हो गया। तो बच्चों के ऑर्डर अगर हम लिखें तो ए सबसे ज्यादा। इन तीनों में न्यूट्रल वाला रिंग देखो यहाँ पर है, तो उसको रख दो बीचों बीच। ये बच्चों प्लस आई लगा रहा है क्योंकि मेटा पर है, प्लस एच लगा रहा है क्योंकि पैरा पर है। ये दोनों के दोनों अब इससे कुछ आगे इससे कुछ पीछे, लेकिन दोनों के दोनों प्लस वाले बच्चों तो पीछे ही जाएँगे, तो बी सी गया पीछे, तो ए डी। अब प्लस वाले जो ग्रुप होते हैं वो क्या करते हैं? के को कम करते हैं, तो प्लस इफेक्ट जितना ज़्यादा के उतना ही कम। तो बच्चों प्लस एच में प्लस इफेक्ट ज़्यादा दिख रहा है, दिख रहा है ना। तो प्लस इफेक्ट जितना ज़्यादा होगा के उतना ही कम होगा। तो बी सी में प्लस इफेक्ट यहाँ पर ज़्यादा है, यानी कि बी और फिर सी हो जाएगा बच्चों। तो आंसर हो जाएगा ए सबसे आगे, डी और फिर बच्चों बी और सी, ठीक है ना, ओके। इसके बाद बच्चों आ जाता है क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। इसमें बच्चों देखो सब में बेंजोइक एसिड दे रखा है। अब OH के द्वारा यहाँ पर बच्चों क्या लगाओगे बताओ? ऑर्थो इफेक्ट लगेगा क्या? नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि OH एक बल्कि ग्रुप नहीं है।
ओ एच एक बल्कि ग्रुप नहीं है, फिर भी फिर भी बच्चों यहाँ पर के जो है ए का ही ज़्यादा होगा, ए बी सी। यहाँ पर बच्चों एक्सप्लेनेशन है rule number three, stable anion stronger acid. आप तीनों में से एच प्लस को हटा दो। देखो बच्चों ये ओ एच भी एच प्लस दे सकता है, कार्बोक्सिलिक भी एच प्लस दे सकता है, बताओ कौन देगा एच प्लस? वही देगा एच प्लस जो ज़्यादा एसिडिक होगा। तो बच्चों कार्बोक्सिलिक ज़्यादा एसिडिक होता है फिनॉल के रिस्पेक्ट में, तो कार्बोक्सिलिक देगा। जैसे ही कार्बोक्सिलिक ग्रुप एच प्लस देगा बच्चों, जैसे ही कार्बोक्सिलिक ग्रुप एच प्लस देगा, तो आप देखो यहाँ पर ये जो ओ OH है इसके साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बनेगा बच्चों। ये जो ओ OH है इसके साथ क्या बनेगा बच्चों? हाइड्रोजन बॉन्ड। ये रेजोनेंस करके ये नेगेटिव कभी इधर से इधर आएगा, इधर से इधर आएगा, मतलब दोनों तरफ हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा। दूसरे में बच्चों जब आप यहाँ पर फिर से एनायन बनाओगे तो ये एनायन भी हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा, लेकिन ये हाइड्रोजन एक ही तरफ हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा। ये जो एनायन है अब ये एक ही तरफ हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा, और तीसरा वाला जो एनायन है बच्चों ये कोई हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बनाएगा। तो रूल नंबर थ्री कहता है स्टेबल एनायन। बच्चों ये जो रूल नंबर थ्री है ना, इसको यूनिवर्सल रूल बोलते हैं। कहीं पर भी आप अप्लाई करोगे, कहीं पर भी आप अप्लाई करोगे ना एसिडिक स्ट्रेंथ में, stable anion, stable anion stronger acid, stable anion stronger acid का कॉन्सेप्ट अप्लाई करोगे तो कोई भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा बच्चों। सारे रूल इससे एक्सप्लेन किए जा सकते हैं, ठीक है ना। और तीसरा वाला बच्चों एनायन सबसे कम स्टेबल होगा। आ रहा है समझ में? चूंकि तीसरा वाला एनायन सबसे कम स्टेबल होगा, फर्स्ट वाला एनायन सबसे ज़्यादा स्टेबल है, इसलिए बच्चों ए बी सी होगा। फिर से मैं आपको बताऊं, इसमें ऑर्थो इफेक्ट का कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा, ठीक है ना। ऑर्थो इफेक्ट का कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा बच्चों, इसमें एच बॉन्ड का कॉन्सेप्ट लगता है, है ना। स्टेबल एनायन स्ट्रॉन्गर एसिड का कॉन्सेप्ट लगता है, और उसके अकॉर्डिंग बच्चों फर्स्ट वाला एनायन सबसे ज़्यादा स्टेबल है, क्योंकि इसका एनायन दोनों तरफ हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। हाइड्रोजन बॉन्ड बनने से क्या होता है बच्चों, स्टेबिलिटी आ जाती है, ठीक है ना। तो इसलिए इसका के का ऑर्डर हो जाएगा ए बी सी। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। बच्चों कितना भी कोशिश करो वीडियो थोड़ा लंबा हो ही जाता है, कोई बात नहीं, मकसद एक ही रहता है कि जो भी आपको बताऊं अच्छे से बताऊं, ठीक है ना, दिल से बताऊं, ताकि आपको मज़ा आ जाए, ठीक है ना। तो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट का रहता है बेसब्री से इंतज़ार।